घग्गर नदी में अवैध खनन, पुलिस नाकाम। खनन माफिया के करिंदे punjab सीमा में फरार। पंचकूला यमुनानगर हाईवे के साथ लगते कोट बिल्ला, रिहोड़ और मौली की नदियों में होता है धड़ल्ले से अवैध खनन। मंगलवार देर रात सेक्टर 21 के पास ACP crime Vijay Deswal night checking पर थे, जहां उन्होंने एक टिप्पर को देखा। पूछताछ करने पर सामने आया कि टिप्पर अवैध खनन में लिप्त है। उसके बाकी साथी घग्गर में टिप्परों और जेसीबी के साथ मौजूद थे। टीम रेड करने पहुंची तो पुलिस की गाड़ियों को देखकर माफिया के लोग टिप्पर और जेसीबी लेकर punjab की सीमा में फरार हो गए। घग्गर नदी के किनारे शराब का ठेका है, जहां से बाकायदा रास्ता बनाकर अवैध खनन किया जा रहा है, जिसमें टिप्परों, जेसीबी, पोपलेन जैसी भारी भरकम मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है। जेसीबी से टिप्परों को भरकर रामगढ़ के एरिया की तरफ ले जाया जाता है। मंगलवार देर रात ACP crime Vijay Deswal night checking पर थे। उन्होंने घग्गर के पुल के पास एक टिप्पर को रोका। टिप्पर में ग्रेवल भरा हुआ था। पूछताछ की गई तो ड्राइवर के पास mining की स्लिप नहीं थी, उसे पकड़ लिया गया। उससे पूछताछ की गई तो पता चला कि घग्गर में mining की जा रही है। एक टीम को भेजा गया। पुलिस की गाड़ियां देखकर टिप्पर और जेसीबी लेकर माफिया के लोग punjab के बॉर्डर में फरार हो गए। खनन माफिया इतने सुनियोजित ढंग से कार्य करता है कि पुलिस के पहुंचने से पहले ही उसकी खबर माफिया के करिंदों तक पहुंच जाती है और हमेशा की तरह अवैध खनन में लिप्त लोग जेसीबी मशीन और टिप्पर लेकर फरार होने में कामयाब हो जाते हैं।